असलाम अलेकम नाजरीन वेलेकम टू माई चैनल इंडिया स्टेलिया के टूर पे है वर्ल कप से पहले और लगता है उनका कॉन्फिडेंस काफी शेक हो रहा है वहां पे इंडिया में इंडिया ने आउट क्लास कर दिया दोनों मैचेस में लास्ट केम में बहुत उंदा परफ इंडिया को बहुत सारे बड़े प्लेयर जिन्होंने रेस्ट किया इवन कैप्टन ने रेस्ट किया और क्या ही बात है क्रिकट की इंडिया की जितना जितनी तरीफ करूं उतनी काम में जिस तरह की इंडिया ने टीम बिल्ड किया और स्टेलिया को उन्हों चारों शाने चि श्रेयर की उन्दा पार्णिशिप उन्दा हंड्रड नोन दोने किया श्रेयर थोड़ा सा डाउन जा रहे थे और उनकी परफॉर्मस वापस आई सूरिया कमार जादव की बड़ी उन्दा जा रहाना बैटिंग उसके बाद के राहुल की फिफ्टी मतलगत तमाम पलेयर ने ब min जातव हुआ नहीं दिया और सुरि念 लास्ट के में जो विडियो बनाई था पाकिस्तान के मैच में तो पाकिस्तान वोलल नुम्भर वन में का बना जब मैं स्लेक्शन के बात कर रहा था सेम डें इंडिया इंदीय नंबर रवन चेंज हो गया तो जो चब मैंने वीडि रहामना वाली है हर वार वैंडिया अच्छा अच्छा कर्वर्वॉं करते हुँ इंडिया पैटिंग फोर्भड मज्द कर दो कर मत्या हो 2015 इस मैच में स्पिन Niche numer चैप कंस्टेंड़र कर रहा है वह है मैच विनिंग परफॉर्मर्स मैं कि पर व्हीं बिति किसम कर चुर। एकमार यादिव की आप बैटिंग देखें श्रेयर की आप बैटिंग देखें क्या बात है उन्होंने एक टाइम पे अपने आपको नीचे नहीं लगने दिया बहुत मुझा परफॉर्मनें वेल ड़न इंडिया की टीम कंगरेचुलेशन श्रीज जीतने की और हाड लक स्टे सब्सक्राइब तीसरा मैच में रोई श्रमा भी वापस आएंगे विरात कोली भी वापस आएंगे देखते हैं इंडिया तीन सिफर से जीत पाता है कि नहीं बेस्ट अफ लग दोनों टीमों को से यूज